बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back my YouTube family. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए बहुत ही काम की वीडियो लेकर आई हूँ, जो कि आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। जी तो यहाँ पर मैं दूध से cheese बनाने की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो जैसा कि आजकल हर घर में और हर किसी को cheese बहुत ज़्यादा पसंद है, सबको हर कोई cheese लवर बन गया है। तो बाज़ार से cheese लाना बहुत मुश्किल होता है, बहुत महंगी मिलती है। तो हमने सोचा आपके साथ शेयर करें कि घर पर आप नहायत ही कम बजट में कैसे cheese बना सकते हैं और उसको डिफरेंट रेसिपीज़ में आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक किलो दूध लिया है, उसको तकरीबन नीम गरम किया है। इतना नीम गरम कि उसमें फिंगर हम रख सकते हैं, उंगली रख कर हम देख सकते हैं। तो यहाँ पर तकरीबन आधा कप मैंने सिरका लिया है और सिरका हम इसमें एक साथ नहीं ऐड कर देंगे, हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके सिरका ऐड करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि सिरका डालते ही दूध जो है उसकी कंडीशन इस तरह से हो गई है, दूध फटना शुरू हो गया है। तो ये देखिए हमारा हमारी जो cheese है वो बननी शुरू हो गई है, cheese का प्रोसेस बनना शुरू हो गया है, स्टार्ट हो गया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि सिरका डालने के बाद मैं चम्मच की मदद से बहुत आहिस्ता आहिस्ता दूध को हिला रही हूँ। तो ये देखिए हमारी cheese जो है वो बन रही है। तो इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता हमने अच्छी तरह से हिलाना है, मिक्स करना है सिरके को दूध के अंदर, ताकि हमारी जो cheese है वो अच्छे से ही बन जाए। तो ये प्रोसेस आपने बहुत आराम आराम से करना है, बहुत ज़्यादा तेज़ी तेज़ी से आपने चम्मच नहीं चलाना। तकरीबन तीन से चार मिनट आप ये प्रोसेस करेंगे। और ये देख सकते हैं आप कि हमारा एक प्रोसेस तकरीबन कंप्लीट हो गया है। तो अब इसको हम हाथों की मदद से अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। तो अच्छी तरह से हमने हाथों से इसको निचोड़ना है और निचोड़ कर हमने सारा जो हमारा ये मिक्सचर निकला है cheese का, हम इसको अच्छी तरह से निचोड़ कर निकाल लेंगे।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने सारे मिक्सचर को एक साथ पकड़ लिया है और उसको एक बॉल सा बना लिया है। तो यहाँ पर हमारा एक स्टेप कंप्लीट हो गया है। तो चलते हैं दूसरे स्टेप की तरफ। यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने तकरीबन तीन ग्लास पानी लिया है और इसमें मैं एक टेबल स्पून नमक ऐड करूँगी। और पानी हमारा जो है वो भी नीम गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। जैसा कि आपने देखा है, मैं इसमें फिंगर रख सकती हूँ। तो इस पानी में हमने नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। नमक को अच्छी तरह से हमने मिक्स करने के बाद जो हमने दूध में सिरका डालकर जो बैटर हमारा रेडी हुआ था वो हम इसमें ऐड करेंगे। और इसको भी चम्मच की मदद से हम तकरीबन चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरह से इसको हिलाएंगे। अच्छी तरह हिलाने के बाद ताकि जो नमक है पानी के अंदर वो हमारी cheese के अंदर मिक्स हो जाए। cheese आप खाते हैं तो वो थोड़ी सी नमकीन सी सॉल्टी सी लगती है, तो बस इसीलिए हमने ये स्टेप किया है। तो ये हमारा सेकंड स्टेप था। तो दो स्टेप्स के अंदर हमारी cheese बहुत अच्छे से बनकर रेडी हो गई है। तो इस तरह से हम पानी में तकरीबन चार से पाँच मिनट इसको मिक्स करने के बाद निकाल लेंगे और पानी अच्छी तरह से हम इसका निचोड़ लेंगे। तो ये देखें हमारी चीज़ homemade cheese बनकर रेडी हो गई है। तो आप इसको सैंडविचेस में लगा सकते हैं, गार्लिक ब्रेड बना सकते हैं, पिज़्ज़ा बनाएं या जिस भी रेसिपी में आप इसको यूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं। होममेड हमारी cheese बनकर रेडी हो गई है। वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।